दोस्तों, भूपिंदर सिंह की एक गज़ल है, कभी किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, कहीं जमी तो कहीं आसमां नहीं मिलता। जीवन में सब कुछ आपको प्राप्त हो ही नहीं सकता है, कुछ न कुछ कमियाँ तो सबके जीवन में लगी ही रहती हैं और उसको मैनेज करने का नाम ही जीवन है। दोस्तों, सोचना पड़ेगा कि हमारा इतिहास हो या फिर हमारा वर्तमान, हम जहाँ भी देखते हैं जितने भी लोग सफल हुए हैं वो सीमित संसाधनों को मैनेज करके ही सफल हुए हैं। आप सोचिए कि साधन विहीन राम जो कि वन में रहते थे, उन्होंने किस प्रकार से बानर और भालुओं के साथ एक ऐसा मैनेजमेंट तैयार किया कि उन्होंने लंकापति रावण को हरा दिया। दशहरा भी आने वाला है, तो एक नया संकल्प आपके मन में होना चाहिए। Everything is depend on your management. तो चीज़ों को आप कैसे मैनेज करते हैं ये बहुत बड़ी बात होती है। आपका पैसा हो, आपका टाइम हो, आपकी स्टडी हो। कुछ लोग कहते हैं कि उनके पास पढ़ने का वक्त नहीं होता है। सुबह आधे घंटे और शाम को आधे घंटे भी प्रतिदिन अगर आप नियमित घड़ी देखकर पढ़ना शुरू कर दें, एक किताब के चार पांच पन्ने भी अगर आप प्रतिदिन रोज़ पढ़ें तो एक महीने में आप कितने पेज जो है ख़त्म कर सकते हैं। यानी कि कई किताबें हैं जो कि शायद समाप्त हो जाएंगी। कई किताबों का मतलब कि सौ पेज से अधिक की अगर कोई किताब है तो वो तो आप ख़त्म कर ही सकते हैं। एक साल में आप कम से कम सात आठ किताबें पढ़ सकते हैं। तो ये चीज़ें आपके नॉलेज को इम्प्रूव करेंगी, आपकी लाइफ को और बेटर बनाएंगी। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात क्या है कि आपको मैनेज करना आना चाहिए, क्योंकि मैनेजमेंट का नाम ही लाइफ है। और जो लोग मैनेज नहीं कर सकते हैं वो कितने भी साधन संपन्न क्यों ना हो, अनंतः उनके हाथ सिर्फ एक चीज़ लगेगी और वो है पश्चाताप। देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि कुछ लोग खंड शिक्षा अधिकारी बनना चाहते हैं। खंड शिक्षा अधिकारी बनना एक बहुत बड़ा ख्वाब होता है, बहुत ही शानदार पद होता है। इसमें जो रुतबा लोगों को प्राप्त होता है वो पीसीएस लेवल के अधिकारी का होता है। आपकी गाड़ी जब पहुंचती है कहीं पर, जब आप जाते हैं जांच करने के लिए, तो आपको बहुत पर्याप्त सम्मान मिलता है। वो सम्मान ही सब कुछ है। समाज में भी आपका एक अलग रुतबा होता है, सारी चीज़ें बदल जाती हैं, लोगों का नज़रिया भी आपके प्रति बदल जाता है। और जानते हैं सबसे बड़ी बात क्या होती है, एक गरीब व्यक्ति जब अमीर बनता है ना, तो वो गरीबों की तरफ भी आ, मतलब ऐसे ही देखने लगता है जैसे लगता है कि वो कभी गरीब था ही नहीं। इसी प्रकार से जब आपको सम्मान प्राप्त होता है ना, तो वहाँ पर कुछ लोग समझते हैं कि ये तो मैं ऐसे शुरू से था, वो अपने विगत को भूल जाते हैं, जो कि भूलना नहीं चाहिए। एवरीथिंग, सब कुछ डिपेंड करता है कि आपका जो माइंड मेकअप है वो किस प्रकार से होना चाहिए। जैसे कि खंड शिक्षा अधिकारी अगर आप बनना चाहते हैं तो एक बात का ध्यान रखिए कि इसके लिए कड़ी मेहनत के सिवाय कोई भी अन्य विकल्प, कोई भी अन्य शॉर्टकट नहीं है। ये राह इतनी आसान नहीं है। क्यों? क्योंकि सबसे बड़ी बात कि इसमें जो पदों की संख्या है इस बार 2022 में वो काफ़ी कम रहने वाली है। पदों की संख्या आप निश्चित मानिए कि 250 के ही आसपास रहेगी। मतलब अगर नए पदों को भी जोड़ लिया जाए तब भी 250 के आसपास का मतलब 250 से कम भी हो सकता है, 250 से ज़्यादा भी, लेकिन 300 से एबव तो नहीं जाएगा। 300 तो मैं ज़्यादा बोल रहा हूँ, शायद 250 ही लिमिट मान के चलिए, 250 से कम, 200 से 250 के बीच में पद रहेंगे।
और आवेदक आवेदक तो आप देख ही रहे हैं, बहुत बड़ी संख्या होती है, उसमें सीरियस एस्पिरेंट भी होते हैं। बहुत सारे लोग जो लोग यूपीएससी देकर वापस होते हैं, रिटर्न होते हैं, वो लोग भी खंड शिक्षा अधिकारी देना चाहते हैं। ये तो सौभाग्य की बात है कि बहुत सारे यूपीएससी एस्पिरेंट जो होते हैं वो बीएड नहीं किए होते, नहीं तो अगर उनसे आपका मुकाबला हो, होगा भी, बहुत सारे लोग किए भी होते हैं, तो निश्चित रूप से एक कड़ी प्रतियोगिता आपके सामने रहेगी। अब सबसे बड़ी बात यह है कि सबसे पहले तो आपको ये पैटर्न समझना होगा कि एग्जाम का जो पैटर्न है वो भी आसान नहीं है। प्री का जो लेवल है ये बिल्कुल पीसीएस का ही लेवल मान के चलेंगे, तभी आपका कल्याण होगा। और प्री में आपको बता दें तो प्री में कुल मिला के दो घंटे का समय मिलता है आपको। 120 प्रश्नों को आपको हल करना होता है। सभी प्रश्न होते हैं वो एमसीक्यूज बेस्ड होते हैं। 300 अंकों का यह पेपर होता है। प्री में सिर्फ एक पेपर होता है जो कि क्वालिफाइंग होता है। आपकी जो फाइनल मेरिट बनेगी वो मुख्य परीक्षा के आधार पर बनती है। मुख्य परीक्षा में दो पेपर होते हैं, पहला पेपर जीएस का होता है और जो दूसरा पेपर होता है वो हिंदी का होता है। हिंदी में आपको दो पार्ट करने होंगे, एक जनरल हिंदी जिसमें ग्रामर रहेगा और एक एसे, ठीक है। तो इस प्रकार जो आपकी फाइनल मेरिट बनेगी वो 400 अंकों के आधार पर बनेगी। Same pattern R O A R O का भी है। तो यहाँ पर आर ओ ए आर ओ और बी ई ओ में जो बेसिक डिफरेंस है वो मैं आपको बताता हूँ। आर ओ ए आर ओ में जो जी एस होता है वो ऑप्शनल होता है, उसमें जो प्रश्न आते हैं वो एम सी क्यूज बेस्ड होते हैं, जबकि जो खंड शिक्षा अधिकारी का जी एस होगा वो डिस्क्रिप्टिव होता है। खंड शिक्षा अधिकारी में जो जीएस आपको मिलेगा तो जीएस का जो पेपर होगा वो चार खंडों में बटा रहता है, आप देख सकते हैं। और इसमें चार खंडों में, तीन खंडों में बटा रहता है, सॉरी तीन खंडों में। सबसे पहले दस प्रश्न आपको हल करने होंगे जो कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होते हैं। 125 शब्दों में आपको उत्तर लिखना पड़ता है। प्रत्येक प्रश्न 10 अंकों का होता है, कुल मिला के 100 अंक। इसके बाद 10 प्रश्न आपको हल करने हैं जो कि शॉर्ट आंसर टाइप होंगे। 50 शब्दों में आपको आंसर लिखना पड़ता है। प्रति प्रश्न 6 अंक आपको मिलते हैं, कुल मिला के 60 अंक। और 20 प्रश्न होंगे वेरी शॉर्ट टाइप, तो इसमें 25 शब्द प्रति मिनट में आपको आंसर लिखना पड़ता है और 2 अंकों का एक, एक प्रश्न होता है और इसके बाद उत्तर मिलता है, मतलब कुल अंक होते हैं 40। तो इस प्रकार से 200 अंकों का आपका जीएस है जो कि परंपरागत है, मतलब लिखित में ये परीक्षा होती है। इसके बाद हिंदी में भी, और हिंदी का जो दोनों पार्ट है, हिंदी में पहला पार्ट ग्रामर का और दूसरा पार्ट जो होता है एसे का, ये भी लिखित में ही होता है। तो यहाँ पर देखो, मैं कई बार जब मूल्यांकन करता हूँ, कापियाँ मैं भी जांचता हूँ, तो वहाँ पर सबसे अधिक मैं अपने आसपास जो परीक्षक होते हैं मैं उनको भी देखता हूँ, तो सबसे बड़ी बात जो निकल के सामने आती है वो, वो कि ये होती है कि कोई भी परीक्षा होती है, बड़ी से बड़ी परीक्षाएँ भी जब होती हैं, उसमें परीक्षक को सबसे ज़्यादा अंक देने पर दो चीज़ें मजबूर करती हैं। पहली बात तो ये कि जो लेखन शैली है वो अच्छी होनी चाहिए।
और प्रश्नों को क्रमानुसार अगर लिखा गया है तो परीक्षक को कॉपी जांचने में सुविधा रहती है। दूसरी बात ये कि राइटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। अगर आपकी राइटिंग अच्छी नहीं भी है तब भी अगर आप उसको सुव्यवस्थित तरीके से लिखते हैं, मतलब ये कि हेडिंग आपकी अच्छी होनी चाहिए और उसके आगे जो मैटर होना चाहिए वो भी स्पष्ट होना चाहिए। अगर आप बिंदुवार लिखते हैं तो ज़्यादा बेहतर होता है, यानी कि अपनी कॉपी को कितने अच्छे तरीके से आप सजा सकते हैं लिखते समय, ये नंबर देने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। एक परीक्षक जो होता है इसका निश्चित रूप से 100% उसके ऊपर प्रभाव पड़ता है। एक अच्छी कॉपी को देखते ही उसका जो माइंड मेकअप होता है बदल जाता है। यूँ लगता है जैसा लगता है कि रेगिस्तान में बाहर आ गई हो, क्योंकि सारी कॉपियाँ मैं देखता हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट जो कि अच्छे लेवल के उनके आंसर होते हैं, फिर भी वो सिर्फ एक डाट पेन उठाते हैं और उसी से ये पता ही नहीं चलता कि पहला क्वेश्चन कहाँ से शुरू हुआ, कहाँ पे ख़त्म हुआ और कितने बिंदु लिखे गए। ना तो हेडिंग का पता चलता है, ना तो कोई खास मैटर अगर उन्होंने डाला है, कोई कोटेशन डाला है, तो किसी का कुछ पता नहीं। मतलब ये कि चीज़ें हाईलाइट नहीं हो पाती हैं, और अगर चीज़ें हाईलाइट नहीं हो पाती हैं तो परीक्षक को एक्स्ट्रा परिश्रम करना पड़ता है कि भैया इसका पहला क्वेश्चन यहाँ शुरू किया है इसने, यहाँ पे ख़त्म किया है, अच्छा क्या क्या लिखा है, तो जोर देना पड़ता है। और ये जोर देने का मतलब परीक्षक झुझला जाता है, और जब वो झुझला जाता है तो आपके अंक जो होता है, आ, मान लेते हैं कि अगर आज 10 अंक है और वो इस तरीके से उत्तर लिखा गया है कि समझ में, मतलब समझने के लिए मेहनत करनी पड़ रही है, तो 10 अंकों में से वो आपको पाँच से सात के बीच में अंक दे के हट जाता है। और वहीं पर अगर कॉपी जांचते समय ये है कि क्वेश्चन नंबर स्पष्ट है, उसके बिंदु जितनी हेडिंग्स हैं सब बिल्कुल स्पष्ट हैं, कोटेशन स्पष्ट है, निष्कर्ष बिल्कुल स्पष्ट है, तो आराम से वो 8-9 नंबर तक दे देता है। ये लिखित परीक्षा की बात मैं कर रहा हूँ। टेन बाई टेन तो सिर्फ मैथ में मिलता है, साइंस में मिलता है। अगर आपका जो विषय है कला विषय है, तो कला विषय में समझ रहे हैं आप कि अगर आप आर्ट साइड के सब्जेक्ट लेकर एग्जाम देते हैं तो उस समय अंकों को जो है टेन बाई टेन मतलब पूरा पूर्णांक देना मुश्किल होता है, क्योंकि साहित्य होता है। तो इस प्रकार से आपको तैयारी करनी होगी। मतलब ये कि अगर आप खंड शिक्षा अधिकारी बनना चाहते हैं तो प्रारंभिक परीक्षा के साथ साथ आपको जो बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत लंबा समय बीत गया होता है, और आप लिखने के लिए अगर आप लिखना छोड़ दें तो आपका जो हाथ होता है ना, वो मतलब होता है ना हाथ बैठना, तो हाथ भी बैठना बंद हो जाता है। मतलब जब आप लिखना शुरू करेंगे तो हाथ में दर्द होगा और अक्षर टेढ़े मेढ़े बनेंगे, अच्छे नहीं बनेंगे, तो ये सारी चीज़ें प्रभाव डालती हैं। तो अगर आपको जो है वाकई इस परीक्षा में अच्छे अंक लेकर आना है तो सुलेखन का अभ्यास स्टार्ट कर दीजिए। प्रतिदिन कम से कम एक घंटे आंसर राइटिंग करिए, इससे आपकी स्किल राइटिंग की भी सुधरेगी और आप परीक्षा के लिए भी ज़्यादा बेहतर तैयार हो पाएंगे। सबसे बेहतर क्या होगा? सबसे बेहतर ये होगा कि जो भी करंट अफेयर और जीएस आप प्रतिदिन पढ़ते हैं उसको लिखिए। जितना बेहतर लिख सकते हैं उतना बेहतर लिखिए। कुछ दिन लिखेंगे, प्रतिदिन लिखेंगे तो आपकी जो लेखन शैली है वो और भी क्लियर कट होती चली जाएगी। लिखते समय स्केच पेन और जैसे नीली पेन, काली पेन, लाल पेन, जहाँ पर ज़रूरत हो उसका प्रयोग आप लोग करें। हाईलाइटर का भी प्रयोग करें तो ऐसे जो जब आप लिखेंगे तो आपका दोबारा पढ़ने का भी मन लगेगा आप दोबारा भी पढ़ पाएंगे। और दूसरी बात यह कि यही शैली अगर आप एग्ज़ाम में अपनाते हैं तो वहाँ पर भी इसका फ़ायदा आपको मिलेगा। तो मिला जुला कर ये है कि पदों की संख्या कम है, लेवल काफ़ी हाई है, प्रतियोगिता काफ़ी कठिन रहेगी। तो अगर आपको बीईओ बनना ही बनना है तो इसके लिए आपको notification, exam date, pre mains कुछ भी इंतज़ार नहीं करना है, तैयारी आपको स्टार्ट कर देनी है, क्योंकि समय कब बीत जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। चलिए फ्रेंड्स आगे चलते हैं और अगली खबर देखते हैं। अगली खबर ये है कि देखो TGT PGT के लिए एग्ज़ाम फॉर्म तो भरे जा चुके हैं और अब जो त-, अ, सरकार है और जो चयन बोर्ड है वो परीक्षा की तैयारी में लगे हुए हैं, लेकिन अभी तक जो न्यूज़ मिल रही है उसके मुताबिक ये है कि चयन बोर्ड में जो सदस्यों की संख्या थी वो जिसके लिए जो आवेदन है लिए जा चुके हैं, लेकिन सदस्यों की नियुक्ति अभी तक नहीं की गई है। ऐसी स्थिति में TGT PGT के लिए अभी तक वर्तमान में कोई भी डेट डिक्लेयर नहीं की गई है। लेकिन यहाँ पर यकीन मानिए कि आपके पास समय बहुत ज़्यादा नहीं होगा। मुझे पूरा विश्वास है कि दिसंबर में ये परीक्षा हो सकती है, ठीक है। तो दिसंबर को मान के चलिए आपके पास 60 दिनों का समय है और इन 60 दिनों में आप अपनी तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ाइए। TGT PGT की सबसे बड़ी खूबसूरती ये होती है कि ना तो इसमें एबव एज लिमिट होती है और ना ही इसमें जीएस पूछा जाता है। तो जो कुछ भी आपके पास है, मतलब जो कुछ भी स्टडी मटेरियल आपके पास है, सबसे पहले तो आप उसको देखिए, नोट्स बनाइए, पढ़ते रहिए, प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन पेपर हैं उनको हल कीजिए, मॉडल पेपर को हल करिए और हाँ, जो भी टॉपिक आपको भूल रहे हैं उनको लिखिए, मतलब उन पर नोट्स बनाइए। इसके लिए अगर आप चाहें तो इंटरनेट का भी सहारा ले सकते हैं और इंटरनेट के साथ साथ जो किताबें हैं यूपी बोर्ड की, एनसीईआरटी की, उसका भी सहारा आप लोग ले, ले सकते हैं। और देखो ऑनलाइन पढ़ना ये ज़्यादा आसान होता है। ऑनलाइन पढ़ने का मतलब कि चीज़ें आपको फटाफट मिल जाती हैं, चाहे वो मोबाइल से पढ़ रहे हो आप, चाहे लैपटॉप से पढ़ रहे हो। लेकिन बड़ी बात ये होती है कि जो भी चीज़ें आप पढ़ रहे हो अगर उसको आप पेन और पेपर से लिखते हैं तो ये पुरानी विधि है, लेकिन कोई भी टेक्नोलॉजी इसको बीट नहीं कर सकती है। वैसे भी बिग बिलियन डेज चल रहे हैं, इस समय सेल लगा हुआ है फ्लिपकार्ट पे और अमेज़न पे, तो अपने बजट के मुताबिक अगर आप चाहें तो टैबलेट और जो पीसी वगैरह है उसको आप परचेज कर सकते हैं। अगर आप कहेंगे कि स्टडी के लिए कौन सा टैबलेट या फिर कौन सी पीसी ली जाए या कौन सा मोबाइल फ़ोन बेटर होगा, तो इस पर एक मैं छोटा सा गाइड वीडियो आपको बना दूंगा ताकि आप समझ पाएँ कि कम से कम पैसे में आप कैसे अपनी चीज़ों को व्यवस्थित कर सकते हैं और कौन सा गैजेट आपके लिए यूजफुल रहेगा जो लंबे समय तक आपका साथ निभा सके और आपकी स्टडी को एक नई धार दे सके। अगर इस पर कोई वीडियो चाहिए तो बताइएगा, मैं कोशिश करूंगा आपको एक बेहतर वीडियो देने का। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है, समझ लो ज़िंदगी ये क्वेश्चन है तो लग रहा है कि पढ़ा रहा हूँ मैं। एनीवे देखो UPTET के बारे में बात कर लेते हैं। UPTET के लिए नोटिफिकेशन कब जारी होगा? मुझे याद है कि 2017-18 के बाद से, मतलब बीच में तो लॉकडाउन लग गया था, लेकिन 2017-18 में परीक्षाएँ अक्टूबर नवंबर में करवा ली गई थी। तो इस प्रकार से अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आया तो देरी तो हो ही रही है। तो नोटिफिकेशन आने वाला है अक्टूबर के पहले या दूसरे सप्ताह में, आपको यूपीटीटी का नोटिफिकेशन मिल जाएगा और उसके बाद इसकी जो परीक्षा होगी वो भी दिसंबर जनवरी में करवाई जा सकती है। तो यूपी टेट के नोटिफिकेशन को लेकर पीएनपी की ओर से एक बड़ी जानकारी मिल चुकी है। तो इसके लिए यूपी टेट 2022 के संबंध में प्रस्ताव जो है वो शासन स्तर को इसी माह भेज दिया जाएगा और विज्ञापन अक्टूबर के फर्स्ट वीक में देखने को आपको मिल सकता है। ठीक है, तो यूपी टेट का नोटिफिकेशन जैसे जारी होता है तो उसके बाद आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। बेसिकली अगर आपको यूपी टेट भी क्रैक करना है, जो कुछ भी आपको करना है फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन का इंतजार मत करिए, उसकी तैयारी में लगिए, क्योंकि समय कब बीतेगा पता नहीं चलेगा। नोटिफिकेशन के बाद तो काफ़ी देर हो चुकी होगी। आगे बढ़ते हैं, एक खबर और भी है कि बीएड की पहली काउंसलिंग की सीटें 10 अक्टूबर को अलॉट होंगी। तो बीएड के लिए जो पहली राउंड की काउंसलिंग है वो 30 सितंबर से स्टार्ट हो रही है। 30 सितंबर से लेकर 31 अक्टूबर तक सभी राउंड की जो काउंसलिंग है वो खत्म करवा ली जाएगी। पहली काउंसलिंग जो प्रक्रिया होगी वो 30 सितंबर से लेकर 10 अक्टूबर तक चलेगी। 9 अक्टूबर तक जो अभ्यर्थी होंगे वो अपने विकल्प यानी कि कॉलेजों का चयन करेंगे और 10 अक्टूबर को जो है उनको कॉलेज अलॉट कर दिए जाएंगे। इसके लिए आपको थोड़ी सी फीस देनी पड़ेगी। प्रोसेसिंग फीस कितनी होगी? साढ़े छः सौ रुपये होगी। विद्यार्थी ये जो फीस होगी वो चेक के अलावा डेबिट और क्रेडिट कार्ड के जरिए भी दे सकते हैं। ठीक है, और प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आरक्षण विसंगति की वजह से नियुक्ति से वंचित अड़सठ सौ चयनित अभ्यर्थियों ने शनिवार को मुख्यमंत्री, केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल, एमएलसी सुरेंद्र चौधरी, विधायक वाचस्पति और महापौर अभिलाषा गुप्ता को ज्ञापन दिया। अभ्यर्थियों ने तत्काल नियुक्ति की मांग की है। और आगे बढ़ते हैं, अगली खबर है कि यूपी बोर्ड में 10 अक्टूबर तक भर सकते हैं दसवीं और बारहवीं की परीक्षा फॉर्म। तो यूपी बोर्ड के लिए 2023 के लिए दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थी अब 10 अक्टूबर तक आवेदन कर सकते हैं। परिषद ने नौवीं और ग्यारहवीं में अग्रिम पंजीकरण की तिथि भी बढ़ा दी है। तो यूपी बोर्ड ने तिथि बढ़ाने के लिए शासन को प्रस्ताव भेजा था। शासन की स्वीकृति के बाद तिथि बढ़ाई गई है। यूपी बोर्ड के सचिव दिव्यकांत शुक्ल के मुताबिक अब दसवीं और बारहवीं के जो विद्यार्थी हैं सौ रुपये विलंब शुल्क के साथ परीक्षा शुल्क चालान के माध्यम से कोषागार में जमा कर सकते हैं। जमा परीक्षा शुल्क की सूचना शैक्षिक विवरण परिषद की वेबसाइट 10 अक्टूबर तक अपलोड किया जा सकता है। तो देखो, जो लोग एकल विषय से अपने एलिजिबिलिटी स्किल को बढ़ाना चाहते हैं, जैसे कि कुछ लोग संस्कृत से करना चाहते हैं इंटरमीडिएट, कुछ लोग प्राविधिक कला से, तो वो लोग कर सकते हैं। उनके लिए यह एक अच्छी खबर है। इसके लिए आपको अपने निकट के किसी भी यूपी बोर्ड के कॉलेज से संपर्क कर लेना चाहिए।
तो फ्रेंड्स, ये थी आज की पूरी अपडेट और अगर सेशन आपको अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोपहर एक बजे मैं आप सभी का पुनः इंतजार करूंगा पेट और वीडियो के मॉक टेस्ट नंबर ट्वेल्व में। Thank you so much, have a great day, जय हिंद। और हाँ, रात के आठ बजे भी आपकी एक क्लास लगती है, ठीक है। तो दोपहर एक बजे, रात के आठ बजे। आज का जो करंट अफेयर है वो मैं कल सुबह पाँच बजे आपको, मतलब दो दिन का जो करंट होगा वो कल सुबह आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, खुश रहिए, मस्त रहिए, लेकिन पढ़ते रहिए और अपनी ज़िंदगी के प्रति बिल्कुल आसान्वित रहिए। उम्मीद बनाए रखिए, आशा से ही आकाश थमा है। Thank you so much.